Hey guys, welcome back to my YouTube channel once again. My name is Adish Khankal. आप सभी लोगों का स्वागत है बच्चा मेरे यहाँ पे सेशन पे। आज हम यहाँ पे सीक्वेंसेस एंड Series का लेक्चर नंबर 4 को कंटिन्यू करने वाले हैं and that will be for HSC class 11 maharashtraboard. आप लोगों को यहाँ पे मैथ्स 2 में ये सेकंड चैप्टर मिल जाएगा, जरूर जाकर देख लीजिए। तो अभी हम लोग ने यहाँ पे फिलहाल के लिए 3 लेक्चर्स पढ़ लिए हैं। आज हम यहाँ पे पढ़ेंगे बच्चा लेक्चर नंबर 4। लेक्चर नंबर 4 में क्या पढ़ने वाले हैं, अब तक हम लोग ने G.P क्या होता है एंड उसका, अ, nth term of a G.P कैसे निकाला जाता है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी पढ़े किए थे। आज हम यहाँ पे कुछ नया कॉन्सेप्ट स्टार्ट करने वाले हैं। The concept that we are going to start with is called, is called, is called as the sum of the first n terms of a G.P. बच्चों ये टॉपिक आप लोग के लिए नया नहीं है, मतलब G.P के लिए भले ही नया होगा बट अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में आप लोग ने sum of the first n terms के बारे में स्टडी किया था। I hope everyone remembers about that part, right? हमने एसएन फॉर्मूला करके पढ़ाई किया था एंड उसमें दो अलग-अलग फॉर्मूले हुआ करते थे एसएन के। एक था n upon two two A plus N minus one into D and दूसरा था n upon two T one plus T N. But ये सारे टेंथ स्टैंडर्ड के कॉन्सेप्ट हो गए जहां पे आप लोग ने अरिथमेटिक प्रोग्रेशन के sum of the first n terms निकालना सीखा था। आज हम यहाँ पे sum of the first n terms of a geometric progression सीखने वाले हैं बच्चों। एंड इसमें भी बिलीव मी वैसे देखा जाएगा तो एक ही फॉर्मूला है बट हम इसको तीन-तीन अलग-अलग फॉर्मूले में देखने वाले हैं। वैसे फॉर्मूला डिफिकल्ट नहीं है एंड तीन-तीन अलग-अलग फॉर्मूला होने के बावजूद भी टॉपिक डिफिकल्ट नहीं है। It's a very simple topic बच्चा, आराम से हो जाता है। All you need to do is substitute the values. तो होता क्या है बच्चा, इसमें आज आप लोगों को मैं प्रूफ तो नहीं दिखा पा रहा हूं because कुछ ज्यादा ही लंबा जाता अगर मैं एसएन का फॉर्मूला का प्रूफ दिखाता तो, बट बहुत ही सिंपल प्रूफ है। आप लोग टेक्स्ट बुक में जाकर उसका प्रूफ देखना चाहते तो देख सकते हैं। वहां पे कैसे एसएन का फॉर्मूला आया है, एकदम छोटा सा 3-4 स्टेप का प्रूफ है, जरूर जाकर चेक कर लेना। मैं यहाँ पे बच्चों आप लोगों को कुछ चीजें बताना चाहता हूं तो वो पूरी तरह से ध्यान से मैं जो बोल रहा हूं उसको ध्यान से सुने, नहीं तो अगर आप लोगों ने ध्यान से सुना नहीं ना तो वहां पे मिसअंडरस्टैंडिंग होने के चांसेस है। तो सबसे पहले मैं क्या बताना चाह रहा हूं ध्यान से देखो। यहां पे मैंने लिखा है बच्चा if r is less than 1, मतलब जो कॉमन रेशियो है वो अगर आपका 1 से छोटा हुआ then it is convenient to use. मैंने ऐसा नहीं बोला है कि तो यूज दिस फॉर्मूला, ऐसा नहीं बोला है। आप फॉर्मूला कोई भी यूज कर सकते हैं। मैं आप लोग को दो फॉर्मूला जो देने वाला हूं वहां पे फॉर्मूला आप किसी का भी यूज कर सकते हो। आर लेस देन 1 के लिए भी कोई भी फॉर्मूला यूज कर सकते हैं, r is greater than 1 का भी यूज कर सकते हैं। बट कन्वीनियंस का मतलब समझते हो बच्चा, कन्वीनियंस का मतलब होता है कि ज्यादा इजी हो जाएगा अगर आप ये फॉर्मूला यूज करते हैं तो। मतलब अगर आर का वैल्यू छोटा हो जाएगा 1 से तो it is convenient to use this formula S N is equal to A multiplied by R 1 से छोटा होने की वजह से 1 minus R to the power N whole divided by 1 minus R. ये मैं फॉर्मूला आप लोगों को बता रहा हूं, फॉर्मूला डिफिकल्ट नहीं है, एक बार देखोगे तो भी पता चल जाएगा। S N is equal to A multiplied by 1 minus r to the power n divided by 1 minus r. तो यहाँ पे 1 माइनस आर हो रहा है बिकॉज are का वैल्यू 1 से छोटा होने की वजह से आप सोच सकते हो, कोई भी वैल्यू ले लो आर जो 1 से छोटा है, जैसे 0.5, तो 1 माइनस 0.5 करोगे तो क्या आंसर मिलेगा, एक पॉजिटिव आंसर मिलेगा। आप लोग को दिख रहा है बच्चा, बिकॉज आपका आर का वैल्यू 1 से छोटा होने के वजह से मैं 1 माइनस 0.5 करूंगा तो हमेशा मुझे जो भी आंसर मिलेगा वो पॉजिटिव मिलेगा। यस और no? So that is why I am saying that this formula becomes more convenient to use अगर आपका आर का वैल्यू छोटा होता है 1 से। तो अगर आर का वैल्यू 1 से बड़ा होगा तो क्या होगा, क्या हम ये फॉर्मूला यूज नहीं कर सकते? कर सकते हैं। मैं फिर से बोल रहा हूं, अगर आपका आर का वैल्यू 1 से बड़ा होगा तो भी आप ऊपर का फॉर्मूला यूज तो कर सकते हैं, बट वो कन्वीनियंस में डिफिकल्ट होता है। जैसे आर का वैल्यू अगर 1 से बड़ा है मतलब 2 ले लो, तो आपको 1 माइनस 2 करना पड़ेगा and 1 minus 2 gives me negative value, so it's, it becomes very inconvenient to solve it. इसलिए हम करते क्या है मालूम है, हम एक और फॉर्मूला बनाते हैं जो कि एक्चुअली ऊपर का ही फॉर्मूला जैसा है। तो S N is equal to A multiplied by 1 minus R to the power N की जगह पे लिखते हैं R to the power N minus 1। मतलब इस बार आर वाला जो पार्ट है वो पहले आ जाएगा, ताकि वो, वो बड़ा है ना, तो बड़ा value minus the smaller value becomes a positive answer, whole divided by इधर भी 1 माइनस आर के जगह पे आर माइनस 1 कर सकते हैं। बच्चों आप कोई भी दो ट्रिगर, अ, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशंस ले लेना, तो उसमें एक में आर का वैल्यू 1 से बड़ा होने दो एंड एक में आर का वैल्यू 1 से छोटा होने दो, ऐसा कुछ ले लो एंड उसमें ना उल्टा फुल्टा फॉर्मूला भी डाल के देखो, आप लोग को आंसर मिलता है। बट कन्वीनियंस का कौन सा आप लोग को ज्यादा कन्वीनियंट है आप देख सकते हैं। तो मुझे ये कन्वीनियंट ज्यादा लगता है, टेक्स्ट बुक में भी वैसे ही दिया है that it is rather more convenient to use the first formula जब आपका आर का वैल्यू 1 से छोटा हो एंड are का वैल्यू जब 1 से बड़ा हो तो second formula becomes more easier to solve. But सवाल यह होता है कि आर का वैल्यू 1 से छोटा है तो ठीक है फॉर्मूला हो गया, आर का वैल्यू 1 से बड़ा है तो भी फॉर्मूला हो गया, बट what will happen अगर आर का वैल्यू 1 हुआ तो, तो कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे? इनमें से तो कोई यूज नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि 1 माइनस are में अगर आर का वैल्यू 1 हो गया तो 0 हो जाएगा एंड आर माइनस 1 में भी वही होगा, 1 माइनस 1 0 हो जाएगा एंड डिनोमिनेटर 0 होगा तो नॉट डिफाइंड हो जाता है। तो are these two formula going to be used here? No. So these two formula never work बच्चा, अगर आप लोग का आर का वैल्यू 1 हुआ तो। तो कौन सा फॉर्मूला है? एक्चुअली सच बताऊं इसका कोई फॉर्मूला नहीं है, ये कॉमन सेंस है। मैं आप लोग को एक एग्जांपल देता हूं बच्चा, ध्यान से सुनना। आर का वैल्यू 1 कब बनता है बच्चों? कॉमन रेशियो 1 कब बनता है? जब सारे टर्म सेम होते हैं, जैसे two comma two comma two comma two है कि नहीं? देखो ना, सब जगह 2 2 2 है तो रेशियो लोगे तो 1 मिलेगा। So when all the, uh, terms are same तभी जाकर आप लोग को कॉमन रेशियो 1 मिलता है। अब सोचो ना बच्चा, मैंने आप लोग को बोला कि एस फोर निकालो, sum of the first 4 terms of a G P, तो two comma two comma two comma two मतलब क्या करोगे? Two plus two plus two plus two करोगे।
मतलब कितना मिलेगा बच्चा? क्या मैं बोल सकता एक तरह से फोर मल्टीप्लाइड बाय टू हो जाएगा बच्चा, वो चार टाइम्स टू आ रहा है, two plus two plus two plus two मतलब चार टाइम्स टू। अगर मैंने पांच टर्म दिए होते तो टू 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 टू, तो आप क्या बोलते हैं फाइव टाइम्स टू। अगर दस टर्म्स होते तो आप बोलते हैं टेन टाइम्स टू। तो यहाँ पे तो हमारे G.P में n टाइम्स होता है सेम नंबर, तो क्या मैं बोल सकता हूँ it becomes n times two, and two तो वहां पे फर्स्ट टर्म था, तो हमारा फॉर्मूला बन चुका है बच्चों, if r is equal to one then the sum of all the terms, sum of all n terms, the sum of all first n terms will be equal to क्या हो जाएगा बच्चा, it will become n times a बनेगा, where a is the first term and वही फर्स्ट टर्म n टाइम्स लिखा जा रहा है, तो n टाइम्स a कर दो, आपको फॉर्मूला बन गया। इतना सिंपल सा कॉन्सेप्ट है बच्चा, आई होप सभी लोगों को समझ में आ चुका है। Now that you have understood all the formula over here, क्यों ना जरा क्वेश्चन आंसर सॉल्व करें बच्चों। आज हम यहाँ पे क्या करने वाले, Exercise 2.2 थोड़ा सा बड़ा है, कुछ 13-14 क्वेश्चन है, I still don't remember right now, but आज हम कितना करने वाले हैं, आज हम क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर क्वेश्चन नंबर 8 तक पढ़ने वाले हैं। तो क्वेश्चन नंबर 1 से स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चन नंबर 8 में खत्म करते हैं। There are so many questions to do बच्चा, let's try to do that part. तो Exercise 2.2 का क्वेश्चन नंबर 1 क्या बोलता है, for the following GPs find SN. Simple है, सबसे पहला सब क्वेश्चन उन्होंने बोला है three comma six comma twelve comma twenty four. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। All you need to do is SN का फॉर्मूला यूज करने के लिए आपको ए का वैल्यू एंड are का वैल्यू पता होना चाहिए। यहाँ पे तो सब कुछ दिख रहा है साफ साफ। ए का वैल्यू यहाँ पे 3 है एंड are का वैल्यू खुद सोचो बच्चों कितना होगा, सिक्स डिवाइडेड बाय थ्री मतलब 2 होने वाला है, तो आर का वैल्यू यहाँ पे 2 है। बच्चों आर का वैल्यू यहाँ पे 1 से बड़ा है, तो which formula is more convenient to use? वैसे तो दोनों यूज कर सकते हैं, बट कन्वीनियंस कौन सा है बच्चा? एस एन का फॉर्मूला हम लोग को यहाँ पे बहुत ज्यादा कन्वीनियंट है बच्चा, कौन सा वाला? आर माइनस वन वाला। तो यहाँ पे S N is equal to A multiplied by R to the power n minus one upon R minus one हो जाएगा। Very simple thing to understand. Okay great. यहाँ पे बच्चों ए का वैल्यू 3 है, r to the power n मतलब 2 to the power n minus 1 बन जाएगा, डिवाइडेड बाय 2 माइनस 1 बनेगा। बच्चों 2 माइनस 1 मतलब 1 ही होता है, तो वो तो निकल गया, तो आंसर हो जाएगा 3 multiplied by 2 to the power n minus 1। यहाँ पे हम n का वैल्यू डाल ही नहीं सकते because क्वेश्चन ही पूछा था फाइंड एस एन, तो जो आंसर जनरल में पूछा गया तो जनरलाइज्ड आंसर ही मिलेगा आप लोग को। आपका क्वेश्चन खत्म हो चुका है। Very simple right. Let's go for some another one. यहाँ पे I guess कुछ चार सब क्वेश्चन है, तो मैंने उसमें से 3 उठाए हैं। थर्ड सब क्वेश्चन शायद मैंने आप लोग को असाइनमेंट दिया है, तो ट्राई जरूर कर सकते हैं। यहाँ पे देखो बच्चा P comma Q comma Q square upon P comma Q cube upon P square comma dot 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 dot. Difficult लगता है बट है नहीं। यहाँ पे आप लोगों को ए का वैल्यू तो आसानी से मिल जाएगा पी, बट अगर आर का वैल्यू निकालना रहेगा तो it will always be any term divided by the previous term, like second term divided by first term करो तो आपको क्यू अपॉन पी करके मिल जाएगा। चाहे आप T three upon T two करते तो भी वही मिलता, क्यू अपॉन पी ही मिलता। Okay, now that we have used over here, but यहाँ पे एक कहानी में ट्विस्ट है बच्चों। आप जब आर को देख रहे हो यहाँ पे, तो आर को देखकर आप लोग को समझ ही नहीं रहा, ये तो Q अपॉन P है, इससे कौन सा एंगल आ, एक, एक आइडिया आ रहा है क्या बच्चा कि कौन से एंगल से देखना है इस क्वेश्चन को कि R बड़ा है क्या 1 से या R छोटा है 1 से, पता नहीं। इसलिए हम यहाँ पे दोनों कंडीशंस लगाते हैं कि अगर R का वैल्यू 1 से बड़ा होता या फिर r का वैल्यू 1 से छोटा होता तो क्या-क्या फॉर्मूले, क्या-क्या आंसर्स मिल जाते हैं, बराबर है। तो मैंने यहाँ पे पहला सोचा है कि अगर r का वैल्यू 1 से छोटा होता तो हम कौन सा फॉर्मूला यूज करते हैं बच्चा, S N is equal to A multiplied by R 1 से छोटा है तो 1 minus R to the power N divided by 1 minus R होता। सब्सटीट्यूट करो बच्चों यहाँ पे आंसर्स को, तो यहाँ पे A will become P only because A का वैल्यू P है, 1 minus R to the power N मतलब Q upon P the whole to the power N हो जाएगा, बिकॉज R का वैल्यू Q अपॉन P है, whole divided by 1 minus again Q upon P करके आ जाएगा यहाँ पे, बिकॉज R का वैल्यू फिर से द सेम है। नीचे आप लोग क्रॉस मल्टीप्लीकेशन जरूर कर सकते हैं, तो व्हाट विल हैपन इज ना बच्चा, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करो जरा नीचे का, तो क्या हो जाएगा, it will become P minus Q upon P, and वो जो नीचे का P है वो ऊपर में दे सकता हूं, तो वो P स्क्वायर बन जाएगा। I hope everyone understood, because already एक P था, अब नीचे डिनोमिनेटर में भी एक P आ गया तो ऊपर जाएगा तो P square, and it this will remain the same, 1 minus Q upon P whole to the power N तो वैसे रहेगा बिकॉज उसका N जो है वो तो डिफाइंड ही नहीं है, तो it will remain the same. Divided by यहाँ पे बच्चा हमने क्या किया था, P माइनस Q किया था, याद है, तो P माइनस Q हो गया था क्रॉस मल्टीप्लीकेशन से। Rest you can't do anything further over here, तो आपको ये फाइनल आंसर मिल चुका है when r is less than 1। आपके टेक्स्ट बुक ना अच्छा यहाँ पे कुछ चीजें ऐसे चेंजेस होते हैं जो मैंने टेक्स्ट बुक के हिसाब से नहीं किया है। जैसे आपके टेक्स्ट बुक में यही आंसर मिला है बच्चों, उन लोग को भी, उनको भी सेम आंसर मिला है, बट उन्होंने लिखा है r is less than 1 नहीं लिखा है, वहां पे लिखा है बच्चा कितना लिखा, p is less than q करके लिखा होगा। तो आप बोलोगे sir p is less than q लिखा है, आपने r is less than 1 लिखा है, दोनों सेम है, चेक करो, r is less than 1 but r का वैल्यू q अपॉन p है, बराबर ना, तो q upon p is less than 1, sorry p is less than q नहीं हो जाएगा, q is less than p बन जाएगा। देखो ना, q upon p is less than 1, p को वहां पे लेके जाओ तो अगर q का वैल्यू p से छोटा हुआ तो ये आंसर मिलेगा। उन्होंने बोला, मैंने भी तो वही बोला है ना, बट मैंने सिर्फ r के रिप्रेजेंटेशन में बोला है। So it's one and the same thing guys, that doesn't actually make a difference, at least in the 11th standard. You need to know that all the things are same only, चीजें सेम ही होती, बट सिर्फ लिखने का तरीका अलग-अलग हो सकता है मैथमेटिक्स में। तो आप लोग अभी 10th स्टैंडर्ड के नहीं रहे कि बोलोगे कि सर मैंने ऐसा लिखा तो मार्क्स जाएगा क्या, यू आर नॉट वो बच्चे एनी मोर कि आप लोग उतना सोचने की कोशिश करो, थोड़ा एक्सप्लोर भी करने की कोशिश करना। यहाँ पे बच्चा दूसरा कंडीशन भी हो सकता है कि अगर आर का वैल्यू 1 से बड़ा हुआ तो, मतलब क्यू का वैल्यू पी से ब-, बड़ा हो गया तो, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सेम फॉर्मूला यूज होने वाला है, सिर्फ थोड़ा सा चेंज होगा, r to the power n minus one upon r minus one. तो यहाँ पे ए का value will remain the same, r का वैल्यू सेम रहेगा, सब कुछ सेम है, सिर्फ इंटरचेंज हो चुके हैं, तो q upon p minus one भी बन जाएगा। And you could see over here, ऊपर का टर्म मेरा फिर से पी स्क्वायर हो गया, बिकॉज अगर मैं फिर से क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करता तो वो पी ऊपर ही जाता, and this all the things inside the bracket will still remain the same.
एंड उसके बाद में अगर आप लोग देखोगे तो मुझे यहाँ पे q minus P करके मिलेगा because cross multiplication किया है and it was as simple as that. तो ये सारे चीजें बच्चा आप लोग को समझ में आ गए रहेगी। चलो क्वेश्चन नंबर 1 का सब क्वेश्चन नंबर 4 पे जाते हैं because सब क्वेश्चन नंबर 3 बहुत सिंपल है, आप लोग खुद से भी कर सकते हैं। Okay, going further for this question, root five minus five, five root five minus twenty five and so on. इसको कैसे सॉल्व करना है मालूम है, बहुत सिंपल है। ए का वैल्यू तो रूट फाइव ही है एंड are का वैल्यू यहाँ पे minus five divided by root five है। सर्ड्स आता है, minus five divided by root five is minus root five, तो यहाँ पे माइनस रूट फाइव करके मिलेगा। चलो ए मिला, आर मिला, आर का वैल्यू नेगेटिव है, मतलब आर का वैल्यू 1 से छोटा है। 1 से छोटा है तो हम आर का वैल्यू यहाँ पे लिखा है, if r is less than 1 then we use the formula S N is equal to, वो r is less than 1 वाला स्टेटमेंट नहीं लिखते तो भी चलता because it is already obvious कि आर का वैल्यू 1 है। तो एस एन का वैल्यू हो जाएगा a multiplied by 1 minus r to the power n divided by 1 minus r. यहाँ बचा ए का वैल्यू रूट फाइव है, 1 minus r to the power n becomes 1 minus of minus of root five to the power n whole divided by 1 minus minus of root five. Simple है। ओके, यहाँ पे root five will remain the same, वो बाकी के सारे ब्रैकेट्स भी सेम वैसे ही रहेंगे, divided by minus of minus becomes plus, तो 1 प्लस रूट फाइव हो जाएगा एंड ये रहा आपका फाइनल आंसर। अभी फिर से टेक्स्ट बुक के पीछे जाकर देखोगे तो बहुत सारे बच्चे बोलेंगे सर आपका आंसर और टेक्स्ट बुक के पीछे का आंसर अलग-अलग है। ऐसा मत सोचो बच्चों, देखो जरा ध्यान से देखोगे तो आपको पता चलेगा। टेक्स्ट बुक के पीछे रूट फाइव के जगह पे माइनस रूट फाइव है, तो हमारा रूट फाइव कैसे हो गया? सिंपल है, क्योंकि ब्रैकेट में मैंने 1 minus minus root five N to the power n लिखा है, टेक्स्ट बुक में उल्टा किया है, minus root five to the power n minus one किया। तो जाहिर सी बात है जब इंटरचेंज होते हैं सब्ट्रैक्शन में तो साइन नेगेटिव बन जाता है, तो वही बाहर डाल दिया उन्होंने sign negative. So is this wrong? No. Is that wrong? No. दोनों का आंसर सेम है, कंप्लीटली सेम है। तो ये भी लिख सकते हैं, वो भी लिख सकते हैं, इट्स योर चॉइस, आप जैसा चाहे वैसे लिख सकते हैं। So going further for the next one, exercise 2.2 का क्वेश्चन नंबर 2 में हम लोग पहुंच चुके हैं, क्वेश्चन नंबर 8 तक जाना है। फॉर अ G P, अभी बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, ए का वैल्यू देके रखा है, आर का वैल्यू देकर रखा है, एंड इस बार ना बच्चा हमें जनरलाइज्ड वैल्यू नहीं तो हमें एक पर्टिकुलर वैल्यू निकालने बोला है, जैसे एस सिक्स। यहाँ पे ए का वैल्यू पता है एंड are का वैल्यू नेगेटिव है, तो हम यूज करेंगे बच्चा, यहाँ पे मैंने लिख लिया एक बार ए का वैल्यू एंड are का वैल्यू, तो एस एन का फॉर्मूला लिखा बच्चा a multiplied by 1 minus r to the power n upon 1 minus r. A का वैल्यू बच्चों यहाँ पे 2 है, तो एस सिक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, 1 माइनस are का वैल्यू है minus two upon three to the power six divided by 1 minus of minus two upon three हो जाएगा।
Very simple thing to understand. यहाँ पे बच्चा 2 को वैसे ही रखो, it will remain the same, but minus of minus मत करना, पहले minus two upon three to the power six करना पड़ेगा। Two to the power six निकालो, थ्री टू the power six निकालो, नेगेटिव का पॉजिटिव बनेगा because power even है, तो यहाँ पे 1 minus will remain the same and वो माइनस नेगेटिव का पॉजिटिव बनेगा, तो two to the power six होता है sixty four and three to the power six होता है सेवन ट्वेंटी नाइन डिवाइडेड बाय, यहाँ पे नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव कर लेना तो one plus two upon three हो जाएगा। यहाँ पे 2 will remain the same, आप चाहो तो इसका क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर सकते हैं। सेवन ट्वेंटी नाइन माइनस sixty four कितना होता है बच्चा, होता है six sixty five divided by seven twenty nine will remain the same. नीचे भी क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करना, थ्री प्लस टू मतलब ये फाइव अपॉन थ्री करके देगा। अब वेरी सिंपल थिंग। अब यहाँ पे देखो बच्चों, two multiplied by six sixty five upon seven twenty nine तो वैसे ही रखा, बट नीचे का जो आप लोग को फ्रैक्शन दिया अगर वो ऊपर आ गया तो वो क्या बन जाएगा बच्चा, रेसिप्रोकल बन जाएगा, तो मल्टीप्लाइड बाय थ्री अपॉन फाइव बनेगा। अब ना यहाँ पे ये वाला पार्ट मैं आप लोग के ऊपर छोड़ रहा हूँ, सारे कैलकुलेशन तो मैं नहीं बता सकता फॉर एन इलेवेंथ स्टैंडर्ड स्टूडेंट। आप लोग को 5 के टेबल से 665 को कैंसिल करना है, 3 के टेबल से 729 को कैंसिल करना है, फिर 2 से मल्टीप्लाई करना है, what ever the resultant ऊपर न्यूमरेटर मिला तो आपको ये आंसर मिलना चाहिए 266 divided by 243 and I am damn sure कि आप लोग को ये आंसर मिल ही जाएगा। बहुत सिंपल कैलकुलेशन है, करके देखो आपको मिल जाएगा, वेरी सिंपल। चलो ये हो गया सब क्वेश्चन नंबर 1, क्वेश्चन नंबर 2 का। अब आप देख सकते हो मैं डायरेक्टली क्वेश्चन नंबर 3 में आ गया। क्यों? क्योंकि क्वेश्चन नंबर 2 का जो दूसरा सब क्वेश्चन है वो सिमिलर है क्वेश्चन नंबर 1 से, खुद से कर लेना, बहुत ईजी है। ओके, सब क्वेश्चन नंबर 3, uh, क्वेश्चन नंबर 3 में for a G P sub question number 1 ले रहा हूं। अब ना बच्चा कुछ क्वेश्चन है सब question number, sorry question number 2 में, क्वेश्चन नंबर 3 में, क्वेश्चन नंबर 4 है, शायद 5 है और 6 है, ये सारे क्वेश्चंस जो भी है 7 तक है शायद, उसमें उन्होंने हर क्वेश्चन में दो सब क्वेश्चंस दिए हैं। अगर आप टेक्स्ट बुक खोल के देखते हो तो हर एक क्वेश्चन सिमिलर है पूरी तरह से। देखो एक सब क्वेश्चन समझ में आ गया तो दूसरा सब क्वेश्चन आराम से समझ में आ जाएगा, इतना इजी है, देख लो। तो मैं क्या करने वाला हूं, मैं, मैं हर एक क्वेश्चन का एक सब क्वेश्चन उठाने वाला हूं, दूसरा आप लोग खुद से करोगे, because it will be a waste of time explaining the same thing again and again. कुछ भी अलग नहीं है, सिर्फ वैल्यू अलग डाले हैं, बाकी पूरा प्रोसीजर सेम है। ओके, जैसे कि ये देखो a is equal to 2 दिया है, r is equal to 3 है, S N is equal to 242 and find n है। इसमें शायद मैंने दोनों सब क्वेश्चंस लिए because दोनों अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस है। यहाँ पे क्या बोला है मालूम है, ए का वैल्यू देखे रखा है 2 है, आर का वैल्यू देखे रखा है 3 है एंड एस एन का वैल्यू भी देखे रखा है, तो हम एस एन का फॉर्मूला यूज करते हैं। इस बार आर का वैल्यू 3 है मतलब ग्रेटर देन 1 है, तो हम फॉर्मूला यूज करेंगे A multiplied by R to the power n minus one upon R minus one. Very simple. यहाँ पे देखो बच्चों, एस एन का वैल्यू हमें देखे रखा है तो 242 आ जाएगा, ए का वैल्यू है 2, r to the power n हो जाएगा 3 to the power n minus one upon 3 minus one हो जाएगा। सबको पता है 3 माइनस 1 तो 2 होता है, तो 2 और 2 तो कैंसिल हो जाएंगे।
तो मतलब बचता क्या है, 242 बचता है and 3 to the power n minus 1 बचता है। मैंने 2 को कैंसिल नहीं किया क्या? हाँ अच्छा इधर लिखा है, बाद में कैंसिल किया है। I shouldn't have done that part as well, वो खुद ही आप लोग कर लेते तो भी हो जाता। चलो तो 242 is equal to 3 to the power n minus 1 है, तो क्या मैं लिख सकता हूँ 3 to the power n minus 1 is equal to 242, because 2 2 तो कैंसिल हो गया। माइनस वन को वहाँ पे लेके जाओ तो 3 टू द पावर एन जो है आपको 243 मिलेगा। आपको पता है बच्चों 3 के आ, कौन से एक्सपोनेंशियल फॉर्म में 243 आता है? पता है? 3 वन जार 3, 3 थ्री जार 9, मतलब 3 का स्क्वायर 9 होता है, 3 का क्यूब 27 होता है, 3 टू द पावर 4 81 होता है एंड 3 टू द पावर 5 243 होता है। मतलब 3 टू द पावर एन 243 है, मतलब एन का वैल्यू क्या रहेगा बच्चा, 5 होना चाहिए। सो यहाँ पे हम लोग बोल सकते हैं देयरफॉर अगर हम कंपेयर करते हैं तो एन का वैल्यू यहाँ पे 5 मिलेगा, because 3 to the power 5 gives me the answer as 243। उन्होंने हमसे एन का ही वैल्यू एक्सपेक्ट किया था, हमने फाइंड कर लिया। It is as simple as that. Okay, going further for an another question, sub question number 2 भी मैंने इसीलिए लिया है because sub question number 1 और सब क्वेश्चन नंबर 2 थोड़े से अलग अलग है। ये क्वेश्चन ना बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लगता है बच्चों को बट इंटरेस्टिंग है, थोड़ा सा समझना भी बहुत ज्यादा जरूरी था। इन्होंने क्या बोला है मालूम है, क्वेश्चन पढ़ते हैं। For a G P sum of the first 3 terms is 125। Sum of the first 3 terms को हम क्या बोलते हैं बच्चा, एस थ्री बोलते हैं। तो एस थ्री तो देखे रखा है, तो मैंने यहाँ पे लिख भी लिया कि S three is equal to 125, but कहानी में ट्विस्ट तो नेक्स्ट स्टेटमेंट में, sum of the next 3 terms is 27। अब बहुत सारे बच्चों को लगता है sum of the next 3 terms मतलब इसको भी एस थ्री बोलेंगे, नहीं बच्चा, एस एन का फॉर्मूला, एस एन का मतलब ये होता है कि वो फर्स्ट से ही स्टार्ट होता है। तो sum of the next 3 terms को कोई हम एस थ्री नहीं बोल सकते, बराबर है। बट इससे हमें एक समझ में ये आ सकता है कि शुरुआती 3 टर्म्स का सम अगर 125 है एंड नेक्स्ट 3 टर्म्स का सम अगर 27 है, तो आपको नहीं लगता sum of the first 6 terms आपको मिल जाएगा, राइट right? तो बच्चों हम लोग sum of the first 3 terms and the sum of the next 3 terms को ही हम बोल सकते हैं बच्चा एस सिक्स करके, because that become sum of the first 6 terms. First 3 terms, next 3 terms 6 हो गए, sum of the first 6 terms हो गए एंड एस सिक्स है, तो हमें एस सिक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा बच्चा, sum of the first 3 terms जो कि 125 है plus sum of the next 3 terms जो कि 27 है, 125 और 27 को ऐड करो 152 मिलेगा, वो हो गए हमारे शुरुआत के 6 टर्म्स का समेशन। तो S six will become 152। I hope that is clear to every student. अब ना बच्चा यहाँ पे अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में जब भी कुछ चीजों को एलिमिनेट करना था तो हम अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में सब्ट्रैक्ट करते थे।
बट ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में अगर आपको कोई भी चीज को एलिमिनेट करना है तो आप उसको डिवाइड करोगे। क्यों ऐसा? सिंपल है बच्चा, देखो S6 का फॉर्मूला अगर हम यूज करते हैं तो उसमें ए भी आएगा आर भी आएगा। S3 में फॉर्मूला यूज करोगे तो उसमें ए भी आएगा आर भी आएगा। हमें तो सिर्फ आर का वैल्यू पूछा है तो ए को एलिमिनेट करना पड़ेगा। तो ए को एलिमिनेट कैसे कर सकते हैं? By dividing both of them. तो मैं क्या करने वाला हूं, S6 और S3 को डिवाइड करूंगा। इसका लॉजिक ये है कि हम डिवाइड करते वक्त किसी एक वेरिएबल को एलिमिनेट कर सकते हैं। जैसे देखो ना, S6 का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, a multiplied by 1 minus r to the power 6 भी, नहीं तो r to the power 6 minus 1, कुछ भी यूज करते हैं यहाँ पे तो चल जाता। मैंने r to the power 6 minus 1 वाला फॉर्मूला यूज किया, मतलब r to the power n minus 1 किया। दूसरा फॉर्मूला यूज करते तो भी चलता, divided by r minus one हो जाएगा, whole divided by S three का फॉर्मूला हो जाएगा a multiplied by r cube minus one divided by r minus one. आप देख सकते हैं बच्चा यहाँ पे r minus one r minus one तो कैंसिल हो ही जाएगा, but at the same time a and a will get cancelled, मतलब एक वेरिएबल गायब हो चुका है। तो मतलब S6 का वैल्यू डालो 152, S3 का वैल्यू, वैल्यू डालो 125, आपको मिलेगा r to the power 6 minus r cube minus one. आप लोग देख सकते हैं पूरे इक्वेशन में सिर्फ r है, आपका a एलिमिनेट हो गया, and that is why you could solve this question right now without any problem. हाँ, सिर्फ प्रॉब्लम एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है यहाँ पे। प्रॉब्लम यह है कि r to the power 6 आ रहा है। अब r to the power 6 का तो वैल्यू हमें ऐसा कोई फॉर्मूला ही नहीं पता। अगर हम क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो ये तो ऐसा इक्वेशन हो जाएगा जिसका डिग्री 6 होगा, जिसका हाईएस्ट पावर 6 होगा, हमने सॉल्व भी नहीं किया। तो ऐसे टाइप ऑफ चीजों में क्या कर सकते हो मालूम है बच्चा, मैं आप लोग को थोड़ा ओरली बताता हूँ, ध्यान से सुनो। R to the power 6 को क्या मैं लिख सकता हूं बच्चा, आर क्यूब का स्क्वायर, आर क्यूब का स्क्वायर एंड 1 को लिख सकते हो 1 का स्क्वायर। तो आपको नहीं लगता बच्चा ये a square minus b square का फॉर्मूला है, है ना? तो यहाँ पे 152 upon 125 will become r cube का स्क्वायर माइनस 1 का स्क्वायर, मतलब a plus b a minus b, मतलब r cube plus 1 r cube minus 1, कुछ भी लिखो r cube minus 1 r cube plus 1 या फिर r cube plus 1 r cube minus 1, same है। A square minus b square का फॉर्मूला यूज किया, a plus b a minus b, simple है, divided by r cube minus 1, ऊपर का आर क्यूब माइनस 1 नीचे का आर क्यूब माइनस 1 के साथ कैंसिल कर देगा। आपके पास बचा बचा सिर्फ 152 divided by 125 is equal to r cube plus 1। अगर आपको आर क्यूब का वैल्यू निकालना है तो प्लस वन को वहां पे शिफ्ट करना पड़ेगा, तो आपको आर क्यूब का वैल्यू मिलेगा 152। नहीं तो मैंने क्या कर दिया है कि मैंने 125 को वहां पे शिफ्ट कर दिया, ऐसे भी कर सकते हैं, नहीं तो प्लस वन को उधर लेके जाके माइनस वन करके भी सॉल्व कर सकते थे। चलो मैंने ऐसा सॉल्व कर लिया, तो 125 आर क्यूब प्लस 125 हो गया। 125 को वहां पे शिफ्ट करो तो आपको 125 आर क्यूब का वैल्यू कितना मिलेगा मालूम है, 27 मिलेगा। इसका मतलब है बच्चा आर क्यूब का वैल्यू हो जाएगा 27 अपॉन 125, तो आर का वैल्यू कितना हो जाएगा by taking the cube root on both the side. 27 का क्यूब रूट होता है बच्चा 3 एंड यहाँ पे 125 का क्यूब रूट होता है बच्चा 5, आई एम सॉरी, यहाँ पे आप लोग को 3/5 करके मिल जाएगा। तो r is equal to 3/5 will be the right answer and it is as simple as that. तो क्वेश्चन इजी था बच्चा, all you need to is understand the approach behind the question. बहुत सारे अप्रोचेस है, बहुत सारे कॉन्सेप्ट है इस क्वेश्चन में, अच्छी तरह से समझ लेना, आप लोग को समझ में आ ही जाएगा। Going for the first question, question number 4 over here. Question number 4 बोलता है फॉर अ G P, सब क्वेश्चन नंबर 1 बोलता है अगर टी थ्री का वैल्यू 20 है और टी सिक्स का वैल्यू 160 है तो एस सेवन निकालो। मतलब टर्म्स देकर रखा है एंड सम निकालना है। बहुत सिंपल क्वेश्चन है बच्चा। यहाँ पे टी थ्री का वैल्यू देकर रखा है 20 है एंड टी सिक्स का वैल्यू दिया है 160। अगर टी थ्री का वैल्यू 20 है और टी सिक्स का वैल्यू 160 है तो हम यहाँ पे T six upon T three करेंगे। I hope everyone knows about that part कि हम क्यों T six upon T three कर रहे हैं ताकि कैंसलेशन हो सके। तो यहाँ पे T six upon T three हो जाएगा बच्चा 160 अपॉन 20। बट सभी लोगों को पता है बच्चा टी सिक्स का फॉर्मूला हम यूज कर सकते हैं A multiplied by R to the power कितना हो जाएगा बच्चा, टी सिक्स का फॉर्मूला ये A R to the power N minus one करके था, याद है? तो A R to the power N minus one मतलब A R to the power 5 बनेगा यहाँ पे, तो this will become 5 directly and यहाँ पे ए आर का स्क्वायर बनेगा is equal to 160 divided by 20 करो बच्चा, कितना मिलने वाला, 8 मिलेगा। सिंपल है, A and A will get cancelled, R to the power 5 upon R square होता है आर क्यूब। अगर आर क्यूब का वैल्यू 8 होता है तो आर का वैल्यू जाहिर सी बात है अगर हम लोग क्यूब रूट लेंगे तो 2 मिलेगा। Very simple thing to understand. अगर आर का वैल्यू 2 मिल गया बच्चों यहाँ पे तो हम लोग ए का वैल्यू निकाल सकते हैं by substituting in any formula of our choice. मतलब टी थ्री का वैल्यू अगर 20 दिया है उसी में सब्सटीट्यूट करते हैं। टी थ्री मतलब ए आर का स्क्वायर बनेगा बच्चा, that will be equal to 20। R का वैल्यू तो हमें 2 मिला है तो this will become A multiplied by 2 का स्क्वायर मतलब 4 होगा। तो 4 हो गया तो ए का वैल्यू कितना हो जाएगा 20 डिवाइडेड बाय 4। मैंने शॉर्टकट में कर लिया, मुझे ए का वैल्यू 5 मिला। ए का वैल्यू 5 मिला है, आर का वैल्यू 2 मिला है। Now can't we find the value of S seven बच्चा with the only easy formula, S N का formula? Absolutely. S N is equal to A multiplied by R to the power N minus one upon R minus one. जहां पे एस सेवन का पूछा है तो ए का वैल्यू तो 5 हो जाएगा, r to the power n है बच्चा तो 7 हो जाएगा वहां पे, मतलब 2 to the power 7 minus 1 upon 2 minus 1। 2 minus 1 doesn't make any difference, but यहाँ पे बाकी के चीजें किया जा सकता है। अ, 2 to the power 7 minus 1 अगर आप लोग करोगे ना तो थोड़ा सा डिफिकल्ट नहीं है, बहुत सिंपल है। 2 टू द पावर, uh, 5 ही 32 देता है, 2 टू द पावर 6 64 देता है, तो 2 टू द पावर 7 128 देता है। 128 माइनस 1 करो तो 127 मिलेगा एंड 127 को 5 से मल्टीप्लाई करना is not at a big deal, you are going to get the answer as 635। That's what I have written over there. It is as simple as that. Okay, going further for S7 तो मिल गया। तो आगे जाके बच्चा एक और ऐसा ही सब क्वेश्चन है क्या मैंने लिया है क्या, देखो find the sum to n terms. अभी ये वाला क्वेश्चन लिया है तो वहां पे मैंने एक और सब क्वेश्चन नहीं लिया है, आप लोगों को खुद करना है, ट्राई करके देख सकते हैं, बहुत सिंपल है। अब क्वेश्चन नंबर 5 का सब क्वेश्चन नंबर 1 स्टार्ट करने से पहले अब थोड़ा सा कॉम्प्लेक्सिटी और थोड़ा फोकस करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। I am going to go a bit slow in the first question, क्योंकि एक बार आपको पहला क्वेश्चन समझ में आ गया तो आपको दूसरा क्वेश्चन भी आराम से समझ में आ जाएगा। ध्यान से सुनो, इन्होंने बोला है find the sum to n terms and आपका सब क्वेश्चन नंबर वन है three plus thirty three plus three thirty three plus three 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 plus dot dot dot. अब यहाँ पे क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो, बच्चों को लगता है three plus thirty three plus three thirty three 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 ये तो इंफिनिटी तक जा रहा है। No, we are not finding the sum of infinity terms. Question को ऊपर पढ़ो, find the sum to n terms, मतलब ये कहीं ना कहीं तो रुकने वाला है। कहां रुकने वाला है पता नहीं है, बट रुकेगा because N terms तक जाना है, जनरलाइज्ड है। फोर टर्म्स हो सकता है, फाइव टर्म्स हो सकता है, टेन टर्म्स हो सकता है, बट कहीं ना कहीं तो रुकना है, इंफिनिटी नहीं है ये, पहली बात। दूसरी बात, सबसे बड़ी गलती जो बच्चे करते हैं वो ये है, उनको लगता है ए का वैल्यू यहाँ पे थ्री है जो कि राइट है, ए का वैल्यू तो थ्री ही है, पहला टर्म है, बट are का वैल्यू बच्चों को लगता है इलेवन है, यही गलत है। बच्चों को लगता है कि थर्टी थ्री और थ्री, पहला टर्म थ्री है, दूसरा टर्म थर्टी थ्री है, तो thirty three divide by three करो, इलेवन मिल गया, तो are is eleven. No, क्योंकि थर्टी थ्री और थ्री को डिवाइड करोगे तो इलेवन मिलेगा, बट थ्री थर्टी थ्री को थर्टी थ्री से डिवाइड करोगे तो इलेवन नहीं मिलता, क्योंकि थर्टी थ्री थर्टी थ्री टेबल के टेबल, मतलब three thirty three thirty three के टेबल में आता ही नहीं, it's not a multiple. मतलब in other words three thirty three, three thirty three, three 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 are all not in G P at all. And हमने तो जो सम पढ़ा है वो G P का फॉर्मूला का पढ़ा है, तो यहाँ पे G P है ही नहीं, तो G P ही नहीं है तो आप सॉल्व कैसे करोगे इसको? तो हमें G P में इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा। सो there are some, uh, एक तरह से एक्सपेरिमेंटेशन है, कुछ एक्सपेरिमेंट करने हैं, उस एक्सपेरिमेंट करने के बाद हमें आपको यहाँ पे G P मिलता हुआ दिखेगा। एंड उस G P, बहुत सारे सवाल आपके मन में उठने वाला है, सारे सवालों का जवाब देने की कोशिश करूंगा, ध्यान से सुनना कि यहां पे बच्चा एसएन का फॉर्मूला, एसएन, अ, यहां पे three plus thirty three, three thirty three, three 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 three, इसको let us consider this to be SN, sum of n terms है ना, तो इसको एसएन बोलते हैं। तो मैंने लिख लिया three plus thirty three plus three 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 plus dot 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 up to n terms, up to n terms तक जाना है। क्या है एन टर्म पता नहीं, up to n terms generalised. तो मैंने क्या किया मालूम है, इसमें से हर एक से थ्री को कॉमन लिया जा सकता है डेफिनेटली। मैंने थ्री को कॉमन लिया तो हर एक में बचेगा क्या, one plus eleven plus one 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 plus one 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 up to n terms. अब जरा चेक करो बच्चा, ब्रैकेट के अंदर जो है वो G P है। आप बोलोगे नहीं सर अभी भी G P नहीं है, इलेवन डिवाइडेड बाय वन तो इलेवन होता है, but one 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 divide by eleven, eleven के टेबल में वन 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 कहां से आया, नहीं आता है, वन ट्वेंटी वन आता है, तो ये फिर से G P नहीं है। चलो एक और एक्सपेरिमेंट करने वाले, थ्री को नाइन से डिवाइड करो, बट अगर मैं डिवाइड करता हूं नाइन से तो मुझे मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा नाइन से, तो डिवाइड तो कर लिया तो मल्टीप्लाई करने पर सारे टर्म्स नाइन से मल्टीप्लाई हो जाएंगे, तो वन इलेवन ये सारे हो जाएंगे nine ninety nine, nine nine nine, nine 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 up to n terms. अब आप बोलोगे सर G P है क्या?
अरे सर अभी भी G P नहीं है, 99 डिवाइड बाय 9 तो होता है, बट 999 डिवाइड बाय 99 कहाँ होता है? नहीं होता है। तो क्या कर रहे हैं सर आप यहाँ पे? एंड 9 ही क्यों लिया, डिवाइड बाय 9 ही क्यों किया? ये बहुत सारे क्वेश्चंस आपके मन में आ रहे हैं। डिवाइड बाय 9 ही क्यों किया, डिवाइड बाय 8 क्यों नहीं किया? आप 8 से डिवाइड करके 8 से भी तो मल्टीप्लाई कर सकते थे, 7 से डिवाइड करके 7 से भी तो मल्टीप्लाई कर सकते थे, आपने 9 से ही क्यों किया? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से सुनना। 3/9 को आप 1/3 कर सकते थे, बट मैंने अभी फिलहाल के लिए 3/9 ही रखा। उसके बाद में अभी इसको रिप्रेजेंटेशन करना है, ध्यान से सुनो। 9 को लिखा जा सकता है बच्चा 10 माइनस 1 प्लस 99 को लिखा जा सकता है 100 माइनस 1, 999 को लिखा जा सकता है 1000 माइनस 1, 9999 को लिखा जा सकता है 10,000 minus 1 up to n terms. ये बाकी के नंबर में यूनिक नहीं मिलता है। अगर आपने 8 से डिवाइड करके 8 से मल्टीप्लाई किया होता ना, तो 8 को मैं लिखा जा सकता था 10 माइनस 2, बट 88 को लिखना पड़ता 100 माइनस 2 नहीं, 100 माइनस 12 होता। दिख रहा है बच्चा नंबर बदल रहा है, बट इधर नंबर बदल ही नहीं रहा है। 10 माइनस 1, 100 माइनस 1, 1000 माइनस 1, 1 1 1 1 हर जगह पे सेम है, दिखा। इसीलिए 9 happens to be the best number. समझ में आया? ग्रेट। ओके, अब 3/9 will remain the same. यहां पे ना बच्चा सारे वो 10, 100, 1000 जो है ना उसको एक साथ क्लब करो तो क्या हो जाएगा, it will become 10 plus 100 plus 1000 plus 10,000 plus n terms up to n terms. ये 10 वाले मल्टीपल्स के, बट बाकी के भी तो बचे हैं ना, उसमें माइनस को कॉमन लो तो minus one minus one minus one minus one हर जगह पे दिख रहा है, उसे माइनस को कॉमन लिया तो क्या मैं बोल सकता ब्रैकेट में सिर्फ पॉजिटिव 1 बचेंगे, 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 up to n terms. सारे 10 के मल्टीपल्स को एक साथ ले लिया एंड सारे 1 1 1 1 को एक साथ ले लिया, नेगेटिव को बाहर निकाल के, सिंपल है। अब देखो बच्चा 3/9 will remain the same. आपका पहला ब्रैकेट को देखो 10, 100, 1000, 10,000, क्या ये G P है? हाँ, अभी हो गया ना बच्चा G P, देख सकते हो ना आप लोग। 100 डिवाइड बाय 10 करो तो भी 10 मिलेगा, 1000 डिवाइड बाय 10 करो तो 100 करो तो भी 10 मिलेगा। So this is G P. And क्या हम लोग summation, uh, sum, sum of the, uh, n terms of, uh, G P सीखा है? हाँ सीखा है। फॉर्मूला आता है, आता है। तो उसमें क्या था बच्चा, ए मल्टीप्लाइड बाय, तो ए यहाँ पे क्या है बच्चा, 10 है, पहला टर्म 10 है, multiplied by r to the power n minus 1, मतलब हो जाएगा 10 to the power n minus 1 divided by r minus 1, मतलब 10 माइनस 1। बट ये हो गया पहले ब्रैकेट का, फिर माइनस साइन आ जाएगा। उसके बाद में दूसरे ब्रैकेट का क्या, दूसरा ब्रैकेट तो कॉमन सेंस ब्रैकेट है। दूसरा ब्रैकेट देखो बच्चा 1 plus 1 plus 1 plus n terms तक है। मुझे बताओ बच्चा, मैंने आप लोग को 4 1 दे दिए तो कितना आंसर मिलता है? आप बोलोगे 4 मिलता है। 1 प्लस 1 प्लस 1 प्लस 1 4, 5 1 दिए तो 5 बनता है, 6 तो 6 बनता है। यहाँ पे 1 कितने हैं, एन है, तो एन वंस अगर मेरे पास होंगे तो कितने हो जाएंगे, एन हो जाएगा। तो यहाँ पे एन हो गया। Very simple thing to understand, right. हो गया आप लोग का खत्म। अभी क्वेश्चन खत्म होने आया है, पूरी तरह से नहीं हुआ है बच्चा। यहाँ पे है ना 3/9 को मैं 1/3 लिख सकता हूँ because those are divisible to each other. फिर टेन वैसे ही रखा मैंने, ten to the power n minus one वैसे ही रखा, divided by ten minus one को नाइन कर दिया एंड माइनस एन कर दिया एंड मेरा ये फाइनल आंसर है। अब यहाँ पे let's take a short break over here, मेरी बातें ध्यान से सुनना। आप अभी बोलोगे सर टेक्स्ट बुक के पीछे आपके आंसर के तरह है ही नहीं, पूरा अलग है आपका आंसर एंड हमारा आंसर अलग है। यही तो कहानी में ट्विस्ट है। टेक्स्ट बुक के पीछे का आंसर भी राइट है, मेरा भी आंसर राइट है, बट अगर आप लोग को लगता है कि सर तो फिर टेक्स्ट बुक में जो किया है वो अलग क्यों दिख रहा है, तो मैं आपको कुछ बताना चाहता हूं। वन अपॉन थ्री वाला पार्ट सेकंड लास्ट स्टेप है ना, उसको भूल जाओ। उन्होंने जो उसके पहले का स्टेप है ना थ्री अपॉन नाइन, उसमें क्या किया मालूम है, बताता हूं। टेन माइनस वन को तो नाइन कर दिया, तो वो एक फ्रैक्शन में है। फिर जो एन दिख रहा है ना आप लोग को, एन, उसको है ना नाइन एन अपॉन नाइन लिखा। क्यों? क्योंकि डिनोमिनेटर को नाइन लाया, नाइन एन अपॉन नाइन, बराबर है। तो दोनों के पास नाइन आ गया, तो वो जो नाइन है उसको कॉमन लेकर बाहर निकाला, तो वो बाहर के नाइन के साथ मल्टीप्लाई हुआ, तो it become three upon eighty one. Check करो थ्री अपॉन एटी वन रहेगा वहां पे। तो थ्री अपॉन एटी वन कैसे आ गया? Because दोनों का नाइन को बाहर निकाला and ten into ten to the power n minus one के साथ नीचे अभी नाइन नहीं बचा है, देखो उन लोग का, because उन्होंने नाइन को बाहर निकाला है। मेरा नाइन बचा है because मैंने नाइन को बाहर नहीं निकाला है। एंड उसका उन्होंने देखो माइनस एन नहीं रहेगा उधर, माइनस नाइन एन रहेगा because nine से मल्टीप्लाई भी किया था। मतलब उन्होंने फैक्टर्स को बाहर निकालने की कोशिश की, मैंने नहीं निकालने की कोशिश की। But am I wrong? No, I am right, they are also right, both of them are right, completely the same. आपके टीचर अगर स्कूल टीचर, कॉलेज टीचर अगर आप लोग को बोलते हैं कि नहीं हमने जैसा बोला वैसे ही करो, ऐसा बोलने के चांसेस कम है, तो आप कर सकते हैं, but this is also right, that is also right. In fact आपके टेक्स्ट बुक के पीछे थोड़ा बहुत गलत भी है, थ्री अपॉन एटी वन करके लिखा है। आपको तो पता होना चाहिए कि three upon eighty one, three के टेबल में एटी वन आता है, तो सिंप्लीफाई किया जा सकता था उसको, उन्होंने नहीं किया, तो गलती तो उनकी भी है। तो if you have a very careful look, both are the same answers, both are right answers, this is also right, that is also right, you can choose anything that you wish. Okay, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बचा, Exercise 2.2 का क्वेश्चन नंबर 5 जो था उसका सब क्वेश्चन नंबर 2 सेम है, आप ट्राई करके देखो, शायद एट प्लस एटी एट वगैरह है, तो सेम फॉर्मूला मिलेगा, सिर्फ मेरा थ्री अपॉन नाइन मिला था, उनका एट अपॉन नाइन मिलेगा। Very simple. Sub question number 2 भी बहुत इंटरेस्टिंग है, सेम टाइप ऑफ क्वेश्चन है। Find the sum to n terms बोला है, तो एन टर्म्स मतलब सब क्वेश्चन नंबर 1 है, 0.4 प्लस 0.44 प्लस 0.444। तो let us consider S N to be 0.4 plus 0.44 till up to n terms, because n terms बोला है। इसमें आप लोग कॉमन क्या लोगे, आप यहाँ पे 4 को कॉमन लोगे। अगर 4 को कॉमन लोगे तो ब्रैकेट में मिलता है 0.1, 0.11। क्या ये G P है? बिल्कुल नहीं। हम इसमें क्या करने वाले हैं, डिवाइड थ्रू आउट बाय 9 करेंगे, तो 4 अपॉन नाइन करेंगे, यहाँ पे हो जाएगा 0.9 प्लस 0.99 प्लस 0.999 up to n terms. यहाँ पे बच्चा 4 upon nine will remain the same, but इस बार बच्चा ये 10 माइनस वन नहीं है, ये 1 माइनस जीरो पॉइंट वन है। अगर आप लोग देखोगे ये डेसिमल प्लेसेस जो है वो 1 के बहुत नजदीक है, तो 0.9 could be expressed as 1 minus 0.1 0.99 could be expressed as 1 minus 0.01, फिर 1 minus 0.001 and up to n terms. दिख रहा सारी चीजें सेम है। अगर हम यहाँ पे फोर अपॉन नाइन को वैसे ही रखते हैं एंड सारे वन वाले टर्म्स को पहले एक, अ, ब्रैकेट में डालते हैं तो वो हो जाएगा one plus one plus one plus one up to n terms, सारे वन। एंड उसके बाद में मैंने माइनस को कॉमन लिया तो minus zero point one minus zero point zero one उसका माइनस बाहर निकला तो हो जाएगा zero point one plus zero point zero one plus zero point zero zero one up to n terms. Simple. इसमें देखो बच्चों four upon nine will remain the same. आपका पहला ब्रैकेट दिख रहा है one plus one plus one plus one n terms के साथ, तो वन को एन टाइम्स ऐड करोगे तो वो एन ही मिलने वाला है, तो यहाँ पे एन पहले आएगा, प्रीवियस में एन बाद में आया था, याद है। एंड माइनस अगर हम दूसरा वाला ब्रैकेट देखते हैं तो क्या हम लोग बोल सकते हैं दूसरा वाला ब्रैकेट एक तरह से G P में है? यस बच्चा, it is a G P, it is a G P, check करो, it is a G P. 0.01 को 0.1 से डिवाइड करो, कितना मिलेगा बच्चा आपको? 0.1 मिलेगा, आपको 0.1 मिलेगा। तो यहाँ पे ए का वैल्यू भी 0.1 है एंड are का वैल्यू भी 0.1 है, तो यहाँ पे 1 minus r to the power n मतलब 0.1 टू द पावर एन हो जाएगा, डिवाइडेड बाय 1 माइनस 0.1 बन जाएगा। वेरी सिंपल, सिर्फ एस एन का फॉर्मूला यूज किया एंड are का वैल्यू 0.1 था ना, 1 से छोटा था, इसलिए मैंने ये फॉर्मूला यूज किया। क्लियर है? अब आगे बढ़ते हैं बच्चा, four upon nine will remain the same, n will remain the same. इधर टेक्स्ट बुक वालों ने एन को नाइन एन अपॉन नाइन लिखा है ताकि 9 मिल सके उनको, बट मैंने नहीं किया है। फिर, अ, 0.1 and 1 minus 0.1 to the power n will remain the same. 1 minus 0.1 होता है 0.9, तो आप मैंने 0.9 लाया। बच्चों ये सॉल्व करना आना चाहिए आप लोगों को। यहाँ पे n minus, आपको पता है 0.1 और 0.9 कितना होता है? 0.1 वन जार 0.1, 0.1 नाइन जार 0.9, नहीं तो आप 10 से मल्टीप्लाई भी करके वन अपॉन नाइन मिलता तो 9 ही मिलता। तो यहाँ पे उड़ा गॉट 1 minus zero point one to the power n divided by 9 बन जाता। मुझे तो ये आंसर मिला है, आपके टेक्स्ट बुक में आंसर थोड़ा अलग है, फोर अपॉन एटी वन मिला होगा। क्यों? क्योंकि उन्होंने 9 को कॉमन लिया तो नाइन एन अपॉन नाइन लिखा एंड ये 9 को बाहर निकाला तो उनको फोर अपॉन एटी वन मिला होगा, नाइन एन मिला होगा, minus one minus zero point one to the power n मिला होगा, उनके, उसके नीचे 9 नहीं रहा होगा। ऐसे ही मिला ना, सेम है। इसका नीचे का प्रोसीजर वही होता, नहीं किया तो भी चलता है, किया तो भी चलता है। इसके साथ एक और क्वेश्चन है, शायद 0.7, 0.77 वाला है, खुद से करके देखना, सिमिलर क्वेश्चन है, सिर्फ फोर अपॉन नाइन की जगह पे सेवन अपॉन नाइन बनने वाला है, इतना ही है। सब क्वेश्चन नंबर, अ, मतलब सेवेंथ का सब क्वेश्चन नंबर 1 करते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवेंथ का sub question number 1, find the sum to n terms of the sequence. फिर से बोला है, उल्टा ये क्वेश्चन ज्यादा इजी है, दिखने के लिए ये क्वेश्चन सबसे डिफिकल्ट लगता है, बट ये क्वेश्चन ज्यादा इजी है। कैसे बताता हूं। Let us consider Sn to be 0.5 plus 0.05 plus 0.005 up to n terms.
यहाँ पे बच्चा मैं जीरो पॉइंट, सॉरी, अ, फाइव को कॉमन ले सकता हूं, तो 0.1, 0.01, 0.001 हो गया। अब बच्चा प्लीज यहाँ पे 9 से डिवाइड और 9 से मल्टीप्लाई ना करें। आप बोलोगे अरे ऐसा क्यों, अभी तो किया था। कॉमन सेंस लगाओ, हमने तभी 9 को डिवाइड और 9 से मल्टीप्लाई इसीलिए किया था because हमारे ब्रैकेट के अंदर G P बना नहीं था एंड हम G P बनाने की कोशिश में थे। यहाँ पे हर बच्चा गलती करता है। अरे ब्रैकेट के अंदर देखो 0.1, 0.01, 0.001, अरे ऑलरेडी G P में है, तो क्यों 9 से मल्टीप्लाई करके 9 से डिवाइड कर रहे हो? Don't do that, this question is more easier. So यहाँ पे आपको ए का वैल्यू मिल चुका है that is 0.1 and are का वैल्यू भी मिल चुका है that is 0.1। तो हम यहाँ पे डायरेक्टली फॉर्मूला यूज कर सकते हैं, that is a multiplied by, मतलब 0.1 multiplied by 1 minus 0.1 to the power n whole divided by 1 minus 0.1, मतलब 1 माइनस are. यहाँ पे बच्चा 5 will remain the same, 0.1 will remain the same, 1 minus 0.1 to the power n भी सेम रहेगा एंड 1 माइनस 0.1 होता है 0.9 करके, 0.11 जार 0.1, 0.19 जार, तो यहाँ पे 5 अपॉन 9 करके मिलेगा। मैंने वो 9 को बाहर नहीं निकाला है, बट आप निकाल सकते थे। तो 5 multiplied by 1 minus 0.1 to the power n whole divided by 9, ये 9 को आप बाहर भी रख सकते थे and this is how you have got the answer. ये क्वेश्चन उल्टा ज्यादा सिंपल था। ऐसा ही एक और क्वेश्चन देके रखा है उन्होंने, सब क्वेश्चन नंबर 2, जरूर जाकर चेक करें, जरूर जाकर खुद से ही कर सकते हैं। You can definitely do that, it's very simple. Okay, going for the for last question for today, exercise 2.2 का question number 8। For a sequence, if Sn is equal to 2 multiplied by 3 to the power n minus 1, find the nth term, hence show that the sequence is a GP. अब ये स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को कुछ चीजें ऐसा बताना चाहता हूं जो मैंने अब तक नहीं बताई है। एक फॉर्मूला बताना चाहता हूं जो आपको रट्टा नहीं मारना है, जो फॉर्मूला प्योर लॉजिक और प्योर कॉमन सेंस से आता है। ऐसा कौन सा फॉर्मूला की बात कर रहा हूं, ध्यान से सुनो। फॉर अ सीक्वेंस Sn का वैल्यू देके रखा है, तो मैंने Sn is equal to 2 into 3 to the power n minus 1 कर लिया। उसके बाद में मैंने S n minus 1 निकाला। अब आप बोलोगे ये क्या है, S n minus 1 क्यों? हमें तो nth term निकालने बोला, मतलब T N का फॉर्मूला यूज करना है, मतलब सॉरी T N निकालना है, फॉर्मूला यूज करना है कि नहीं I don't know, but T N निकालना है, बट S n minus 1 क्यों बताता हूं। पहले S n minus 1 निकाल तो दे। तो n के जगह पे n minus 1 किया है, तो जाहिर सी बात है आपका फॉर्मूला में सिर्फ जहां जहां n है वहां पे n minus 1 बनेगा, मतलब 2 will remain the same, 3 to the power n के जगह पे 3 to the power n minus 1 बनेगा एंड माइनस 1 बनेगा। बट ऐसा क्यों हो रहा है, ऐसा हो क्यों रहा है? Listen to me very carefully. इसके बाद मैं आप लोग को एक फॉर्मूला बता रहा हूं, पहले फॉर्मूला को रटो मत, that the nth term of a G P, चाहे वो G P हो या एपी हो, दोनों के लिए सेम फॉर्मूला है। Nth term of a GP is always equal to Sn minus Sn minus 1. कहां से आया, कैसे आया, समझाने की कोशिश करता हूं बच्चों। कॉमन सेंस है। मान के चलो मेरे पास 4 टर्म है G P के, हाँ ध्यान से सुनो मैं क्या बोल रहा हूं। मान के चलो मेरे पास 4 टर्म्स है G P के, तो S4 चारों टर्म्स का एडिशन करके मुझे कुछ एक वैल्यू मिल रहा है S4, but उसके बाद में मैंने उसके स्टार्टिंग के तीन टर्म्स को हटा दिए, S3 को हटा दिया, S4 में से S3 कम हो गया तो n minus one, S4 में से S3 कम हो गया तो बचा हुआ जो टर्म है वो कौन है? The final term, that is the fourth term. मतलब क्या मैं बोल सकता, S4 में से S3 गया तो मेरे पास जो बचा है वो T4 है। तो अगर मुझे फोर्थ टर्म निकालना है तो मुझे S4 में से S3 को माइनस करना पड़ेगा। Same goes with any formula बच्चा, अगर आप पांच टर्म लेते हैं तो S5 है आपके पास, S5 में से S4 निकाल दिए तो आपके पास बचा हुआ फिफ्थ टर्म ही रहेगा। Very simple common sense. Did you really understand this part? तो इसी हिसाब से क्या मैं बोल सकता बच्चा, अगर मेरे पास एन टर्म्स है तो एस एन में से एस एन माइनस वन निकाल दिया, मतलब प्रीवियस जितने भी एन माइनस वन टर्म्स थे वो निकाल दिए, तो बचा हुआ जो टर्म है वो nth term रहेगा। तो यही फॉर्मूला मैंने यहाँ पे लिखा है, T N is equal to S N में से एस एन माइनस वन निकाल दो तो बचा हुआ टर्म टी एन है जो कि nth term है, एंड मैंने वो फॉर्मूला लिखा है। सिंपल है। तो अभी आप लोग के पास एस एन भी है, that is two multiplied by three to the power n minus one minus S n minus one भी है जो कि two multiplied by three to the power n minus one minus one है। इसमें आप लोग क्या देख सकते हो मालूम है, आप ब्रैकेट को ओपन करो, चीजें आसान हो जाएगी। Two multiplied by three to the power n, six to the power n मत बोलना बच्चा, two into three to the power n ही रहेगा। माइनस टू इंटू वन टू होता है, minus two into three to the power n minus one, two into three to the power n minus one ही रहेगा, एंड माइनस माइनस प्लस होता है तो टू वन टू होगा। Minus two plus two will get cancelled, आपके पास बचेगा two into three to the power n minus two into three to the power n minus one. अभी आप लोग यहाँ पे क्या कर सकते हो बच्चा, very simple concept to understand. देखो two into three to the power n minus two into three to the power n minus one, इसमें ना बच्चे कॉमन निकालना थोड़ा सा स्ट्रगल करते हैं। तो कॉमन कहां से निकालना है क्या निकालना है मैं आप लोगों को बताने की कोशिश करता हूं। देखो यहां पे ना बच्चा, पहले तो आप लोग देखोगे दोनों में टू तो कॉमन है, टू तो कॉमन है, तो वो तो ईजी है, दोनों में टू है। But three to the power n और three to the power n minus one में क्या कॉमन आता है ये आप लोग को अभी आना तो चाहिए था, बट फिर भी समझाने की कोशिश करता हूं। बच्चा x cube minus x square अगर आपके पास है तो इसमें कॉमन क्या है? आप बोलते हो एक्स स्क्वायर कॉमन है। क्यों? क्योंकि एक्स क्यूब के पास भी एक्स स्क्वायर है एंड एक्स स्क्वायर के पास भी एक्स स्क्वायर है। It's always the smallest वाला पार्ट होता है ना, वो हमेशा कॉमन होता है, बराबर ना। Three to the power n और three to the power n minus one में दोनों में कॉमन क्या है मालूम है? Three to the power n minus one common है। आप खुद सोचो, एन के जगह पे कुछ भी वैल्यू डालो, three to the power five डालो and n minus one three to the power four डालो, दोनों में क्या कॉमन है? Three to the power four common है, बराबर ना। मतलब two multiplied by three to the power n minus one common है। बच्चों अगर मैंने पहले टर्म में से टू निकाल दिया common and three to the power n minus one निकाल दिया तो उसके पास सिर्फ थ्री बचता है। कॉमन सेंस से बच्चा खुद यूज करो, three to the power n में से three to the power n minus one गया तो उसके पास सिर्फ बचता है थ्री। सिंपल है।
कोई भी एग्जांपल ले लो ना भाई, three to the power five, three raise to five और थ्री रेज टू फोर लो, three raise to four common लो, थ्री रेज टू फाइव में से थ्री रेज टू फोर गया तो उसके बाद बचेगा कि थ्री ही बचेगा सिर्फ। वैसे ही three to the power n और three to the power n minus one, तो three to the power n minus one common ले लिया तो थ्री बचेगा उसके पास, three to the power one बचेगा। एंड माइनस इन दोनों में से तो मैंने ऑलरेडी सारे चीजें कॉमन ले ली है तो उसके पास तो सिर्फ वन बचेगा, बराबर है। एंड यहाँ पे बच्चा थ्री माइनस वन होता है टू, टू टू जर होता है फोर, तो four multiplied by three to the power n minus one बचेगा। And that is the final answer. आपको nth टर्म मिल चुका है, it is as simple as that. And nth term मिलने के बाद बच्चों यहाँ पे hence show that the sequence is a G P बोला है, आपको शो करना है यहाँ पे कि सामने वाला सीक्वेंस G P है कि नहीं। हमने चेक किया है बच्चा कैसे करते हैं हम लोग G P है कि नहीं। हम कोई भी term divided by the previous term करते हैं, मतलब T N plus one upon T N करके देखते हैं, अगर हमें कांस्टेंट आंसर मिलता है तो वो G P है। तो टी एन प्लस वन मतलब कितना हो जाएगा, हमें टी एन तो मिल गया है, तो टी एन प्लस वन कितना हो जाएगा, four multiplied by, uh, three to the power n minus one plus one बनेगा, क्योंकि एन प्लस वन है, एन के जगह पे एन प्लस वन डालो तो n plus one minus one, one one cancel, तो आपको four multiplied by three to the power n मिलेगा, T n plus one divided by T N हो जाएगा बच्चा four multiplied by three to the power n minus one. मैंने कुछ नहीं किया बच्चा, एन के जगह पे एन प्लस वन डाल दिया ऊपर, तो n plus one minus one हो गया, minus one plus one cancel हो गया, एन बचा। अब यहाँ पे देखो बच्चा four and four will get cancelled, सब बचेगा सिर्फ यहाँ पे three to the power n upon three to the power n minus one. इसको जरा सॉल्व करो बच्चों, three to the power n upon three to the power n minus one ऊपर जाएगा तो बनेगा three to the power n minus bracket में एन माइनस वन, ओपन करोगे तो हो जाएगा n minus n plus one, n and n will get cancelled, one बचेगा। तो यहाँ पे three to the power one मतलब सिर्फ थ्री बचेगा। देखो कुछ सॉल्व है, ये, ये, ये एट स्टैंडर्ड में पढ़ाई की है आप लोगों ने, सच बताता हूँ, एंड टेंथ स्टैंडर्ड में तो ग्रेविटेशन जैसा चैप्टर में तो ये इससे भी डेंजरस डेंजरस पावर्स आपने पढ़ा है, ये तो कुछ भी नहीं है उसके सामने, इतना तो आना चाहिए आप लोग को। तो यहाँ पे ये आपको आंसर थ्री मिल गया एंड आप लोग देख सकते हो विच इज कांस्टेंट, ये कांस्टेंट नंबर है। अगर हम लोग को रेशियो लेने के बाद कांस्टेंट आंसर मिलता है मतलब क्या ये G P है, डेफिनेटली ये G P है, तो हम बोल सकते हैं therefore the given sequence is a G P. And this is how I solve exercise 2.2 का क्वेश्चन नंबर 8 and it is as simple as that. तो सीक्वेंस एंड सीरीज का हमने आज क्वेश्चन नंबर 8 तक तो पढ़ लिया, बाकी का क्वेश्चन हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे, मे बी नेक्स्ट लेक्चर में सारे कंप्लीट कर देंगे हम लोग एक्सरसाइज 2.2 को, and then we can go for another topic as well. तो आशा करता हूँ बच्चों आज का लेक्चर आप लोग को इजी लगा होगा एंड समझ में आया रहेगा बच्चों। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आया रहेगा तो do like the, uh, the session as well as share with all your friends. Don't forget to subscribe and, uh, keep supporting बच्चा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक take care of yourself, love you all and happy Learning.